हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो बच्चों आज हम Class 10th का मैथ का चैप्टर नंबर 4 द्विघात समीकरण का Lecture 4 को करने जा रहे हैं। बच्चों इस लेक्चर में हम प्रश्नावली 4.3 का जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं, क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4, 5 सारे क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी लेवल पे। बच्चों इससे पिछले वाले लेक्चर में हम प्रश्नावली 4.1 और 2 को भी कंप्लीट करवा दिए। यदि आप उसे नहीं कंप्लीट किए तो उसे जाकर जरूर देख लें। चलिए हम लोग शुरू करते हैं पहला नंबर क्वेश्चन। पहला नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? निम्न द्विघात समीकरणों की मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए, यदि मूलों का अस्तित्व हो तो उन्हें ज्ञात कीजिए। देखिए इसके अंदर तीन प्रश्न दिया गया है, ठीक है, और इसका आप लोग को तीनों प्रश्न को बच्चों आप लोग को मूलों का प्रकृति बताना है और मूलों का अस्तित्व, ठीक है, और मूलों का अस्तित्व होगा तो उन्हें ज्ञात करना है, एक्स का मान निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले बच्चों इसका बेसिक कॉन्सेप्ट को जानना होगा, बेसिक फार्मूला को, कि कौन से सिचुएशन में जो है मूलों का अस्तित्व होगा और कौन से सिचुएशन में नहीं होगा। यदि आप बेसिक को नहीं जानेंगे बच्चों तो आप बताएंगे कैसे कि कौन सा मूल का अस्तित्व है और कौन सा नहीं है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग बेसिक को समझ लेते हैं, उसके बाद ही इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, टच करते हैं। चलिए सबसे पहले बेसिक फार्मूला में बच्चों आप लोग को एक विविक्तर का फॉर्मूला याद करना होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ विविक्तर का फॉर्मूला, विविक्तर, विविक्तर जिसको हम लोग डी से सूचित करते हैं बच्चों, ठीक है, डी से, और इसका फॉर्मूला होता है b square minus four A C, ठीक है, माइनस फोर ए सी, ठीक है। अब देखो बच्चों, जब ये आप जब निकालोगे विविक्तर, कोई भी क्वेश्चन का विविक्तर निकालोगे तो इसका तीन सिचुएशन आ सकता है आप लोग का। तीन सिचुएशन, जैसे कि यहाँ पे आप लोग का डी का मान जीरो हो सकता है, ठीक है, जब निकालोगे तो डी का मान जीरो हो सकता है। दूसरा सिचुएशन क्या हो सकता है कि डी का मान जो है बच्चों वो पॉजिटिव यानी कि धनात्मक आ सकता है, ठीक है, धनात्मक, धनात्मक यानी कि कोई भी आप मान निकालोगे बच्चों तो वो धनात्मक आएगा, मतलब प्लस में आएगा कोई भी संख्या, ठीक है। अब उसके बाद तीसरा सिचुएशन क्या हो सकता है, जब डी का मान निकालोगे तो वो ऋणात्मक भी तो आ सकता है, माइनस में भी तो आ सकता है, बिल्कुल सर ऋणात्मक भी आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप तीन सिचुएशन हो गया। यहाँ पे देखना है बच्चों कि कौन से सिचुएशन में मूलों का अस्तित्व होगा और उसकी प्रकृति क्या होगी। तो मैं यहाँ पे दो कॉलम बना देता हूं और यहाँ पे बताता हूं आप लोगों को। चलिए पहला कॉलम और ये आप हो गया दूसरा कॉलम, ठीक है। चलिए पहला कॉलम में हम बताएंगे बच्चों आप लोग को कि मूलों का अस्तित्व है या नहीं है, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखेंगे मूल अस्तित्व, मूल अस्तित्व, और दूसरा कॉलम में बताएंगे बच्चों आप लोग को प्रकृति, कि उसकी प्रकृति क्या होगी।
चलिए पहला मैं आप लोग का देखिए बच्चों, जब आप मान निकालोगे d का मान तो जीरो आ गया तो आपका मूल का अस्तित्व हो जाएगा, ठीक है। जब d का मान जीरो होगा तो मूल का अस्तित्व होगा, और d का मान जब धनात्मक आएगा मतलब प्लस में आएगा, है ना, तो भी आप लोग का मूल का अस्तित्व होगा। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों यदि d का मान आपका माइनस में आ गया, ऋणात्मक में आ गया, तो वो मूल का अस्तित्व नहीं होगा। तो ये मूल का अस्तित्व आप लोग समझ गए होंगे कि d का मान जब जीरो और प्लस में आ गया तो मूल का अस्तित्व होगा, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। अच्छा, इसकी प्रकृति क्या होगी बच्चों, जब d का मान जीरो आ गया तो जब आप x का मान निकालोगे बच्चों, जब x का मान निकालोगे तो दोनों जो x का मान निकलेगा वो आप लोग का समान निकलेगा, ठीक है, एक समान, यानी कि दोनों का मान जो निकलेगा वो एक ही निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ हम लिख देते हैं समान, यानी बराबर या फिर समान, आप बर, बात बराबर है। चलो धनात्मक जब आ गया तो, तो दोनों का मान जो आएगा बच्चों, x का मान वो अलग अलग आएगा, भिन्न भिन्न, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं अलग अलग, दोनों का जो मान आएगा वो क्या आएगा, अलग अलग आएगा। चलिए, और जब d का मान ऋणात्मक होगा तो, जब d का मान जब ऋणात्मक होगा, माइनस में आएगा, तो कोई मान ही नहीं निकलेगा, है ना, कोई मान ही नहीं, कोई मान नहीं। चलिए, उम्मीद है कि ये चीज आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक है। एक बार फिर से रिवीजन कर लो, d का मान जीरो आएगा तो मूल का अस्तित्व होगा और जो मान आएगा वो समान आएगा, और d का मान जब धनात्मक आएगा बच्चों तो भी मूल का अस्तित्व होगा, लेकिन उसकी जो प्रकृति होगी वो अलग अलग होगी, अलग अलग मान निकलेगा, ठीक है। और d का मान जब बच्चों ऋणात्मक आएगा तो मूल का अस्तित्व होगा नहीं और उसका जो x का मान निकलेगा वो निकलेगा ही नहीं, उसका कोई मान ही नहीं होगा, ठीक है। तो पहले इसको आप स्क्रीनशॉट ले लो और लिख लो एक जगह। चलिए इसका एग्जाम्पल एक समझ लेते हैं हम, एग्जाम्पल समझेंगे तो कुछ ज्यादा बेस्ट होगा। जैसे आके आप लोग का कोई क्वेश्चन दिया गया रहेगा बच्चों, two x square minus three x, है ना, माइनस थ्री एक्स और माइनस में वन बराबर जीरो, इस तरीके का आपका कोई भी प्रश्न रहेगा, मान लो ना प्लस में रहेगा, ठीक है, माइनस वाला बाद में करेंगे। अब यहाँ पे बच्चों जो आप एक्स स्क्वायर के जो पहले दिख रहे हैं ना वो आपका ए का मान रहेगा, ठीक है। जो एक्स स्क्वायर के पहले कितना है दो, तो दो हो गया ए का मान, और जब एक्स के पहले जो मान रहेगा बच्चों वो आपका बी का मान रहेगा, तो ये बी हो गया। और ये जो रहेगा बच्चों आपका जो लास्ट वाला रहेगा जो किसी चर के साथ नहीं रहेगा वो आप लोग का सी होगा, ठीक है। सी का मान कितना है यहाँ पे एक हो गया, ठीक है। तो ये समझ में आ गया कि ये ए हो जाता है, एक्स स्क्वायर के पहले रहता है, और जो एक्स के पहले रहता है वो बी होता है, और ये वाला सी होता है, ए बी सी, ये क्लियर हो गया। अब आप लोग को जो फॉर्मूला बताएं इस फॉर्मूला पे हम बैठाएंगे और यहाँ पे देखेंगे कि, कि उसका मूल का अस्तित्व होगा या नहीं। चलो ये हम लोग एग्जाम्पल से समझ रहे हैं, एग्जाम्पल समझ लोगे तो क्वेश्चन कुछ नहीं, एकदम लॉलीपॉप है मेरे प्यारे बच्चों, एकदम लॉलीपॉप। चलो पहले ये क्वेश्चन को हम लोग पहले डी का मान निकाल लेते हैं, ठीक है। तो डी का मान निकालने के लिए हम लोग का फॉर्मूला क्या है, B square minus four A C.
चलो बैठा दिए। अब यहाँ पे बी स्क्वायर, बी कितना है बच्चों, तो बी है यहाँ पे तीन, तो तीन का क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे। क्लियर है। माइनस फोर के जगह हम फोर डाल देंगे, ए के जगह में कितना डालेंगे, देखो ए कितना है दो, तो दो लिख देंगे, और सी का मान कितना है वन, तो वन लिख देंगे। यहाँ पे तीन तीन नौ हो गया, चार दूनी आठ है का आठ हो गया, ठीक है। तो एक डी का मान कितना आ गया बच्चों, नौ में से आठ घटाओगे तो एक बचेगा, यानी कि यहाँ पे बच्चों जो डी का मान आया वो पॉजिटिव आ गया, यानी कि धनात्मक आ गया, एक आया जो प्लस में आ गया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये मूल का अस्तित्व होगा और इसका जो प्रकृति होगा, जो x का मान जब निकालोगे तो उसका मान जो होगा वो क्या होगा, अलग अलग होगा, ठीक है। चलो इतना आप लिख लिए। एक और फॉर्मूला होता है, जब मूल का अस्तित्व होता है बच्चों तो आप लोग का एक फॉर्मूला बैठाया जाता है, ठीक है। तो वो फॉर्मूला भी आप लोग लिख लो नीचे। फॉर्मूला क्या होता है कि x बराबर, जब मूल का अस्तित्व होगा तभी निकालना है x बराबर, अगर नहीं निकला मूल का अस्तित्व तो नहीं निकालना है। तो इसका फॉर्मूला होता है minus b plus minus under root b square minus four A C, b square minus four A C, ठीक है। और नीचे हो जाता है बच्चों आप लोग का नीचे में टू ए, ठीक है। ये अंडर रूट में b square minus four A C है, वहां पे आप डी भी लिख सकते हो, ठीक है, डी भी लिख सकते हो, क्योंकि यही ए सी का फॉर्मूला आपका डी के बराबर होता है, ठीक है। तो इस इस फॉर्मूला को आप लोग नोट डाउन कर लो, अभी हम लोग इसको बनाएंगे। चलो स्क्रीनशॉट ले लिए। चलो अब क्वेश्चन की तरफ आते हैं और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है बच्चों, निम्न द्विघात समीकरणों के मूलों की प्रकृति ज्ञात कीजिए, यदि मूलों का अस्तित्व हो तो उन्हें ज्ञात कीजिए। चलिए पहला नंबर सॉल्व करते हैं हम लोग फटाक से। यहाँ लिखेंगे हम लोग हल, क्या लिखेंगे हल, और पहला नंबर देंगे। पहला नंबर क्या है बच्चों, यहाँ पे two x square minus three x और यहाँ पे प्लस फाइव बराबर जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग का क्या क्या है, तो ए का मान सबसे पहले निकाल लेंगे, तो ए का मान कितना हो जाएगा यहाँ पे, ए का मान दो, तो दो हो गया। अच्छा बी का मान कितना है यहाँ पे, तो बी का मान कितना है तीन, लेकिन तीन के आगे माइनस है तो माइनस तीन हो गया। सी का मान कितना है बच्चों, तो सी का मान के जगह में यहाँ पे हो जाएगा हमारा पांच, ठीक है। तो यहाँ तक हम क्लियर हो गया आप लोग का, ठीक है। चलो अब हम लोग क्या निकालेंगे यहाँ पे, हम लोग निकालेंगे बच्चों यहाँ पे कि मूलों का अस्तित्व है या नहीं है। तो यहाँ पे लिखेंगे मूलों का अस्तित्व के लिए, ठीक है, क्या लिखेंगे, मूलों का अस्तित्व के लिए, अस्तित्व के लिए, ठीक है, मूलों के अस्तित्व के लिए। तो मूलों के अस्तित्व के लिए हम लोग क्या करते हैं, डी का मान निकालते हैं। तो डी बराबर फॉर्मूला क्या होता है, डी बराबर फॉर्मूला होता है b square minus four A C, ठीक है। चलो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग बी का मान कितना है बच्चों, तो बी का मान माइनस तीन है, तो यहाँ पे लिखेंगे माइनस तीन का whole square minus four, four के जगह में फोर और ए, ए का मान कितना बच्चों, तो दो, दो लिख देंगे, और सी का मान के जगह में कितना है, तो सी हमारा पांच है, तो पांच लिख देंगे। चलो यहाँ पे अब गुना करते हैं फटाक से, तीन का स्क्वायर करेंगे माइनस तीन का तो कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, तीन तीन नौ, माइनस माइनस प्लस हो जाता है। यहाँ पे पाँच चार दूनी आठ, आठ पच्चीस चालीस, यानी कितना हो गया यहाँ पे चालीस। तो यहाँ पे कितना मान निकल गया बच्चों, तो माइनस इकतीस निकल गया, चालीस में नौ घटाओगे तो इकतीस। तो यहाँ पे देखिए मेरे प्यारे बच्चों, डी का मान क्या निकल गया यहाँ पे, तो डी का मान जो निकला यहाँ पे हम लोग का माइनस में निकला है ना, ऋणात्मक में निकला।
डी का मान यहाँ पे माइनस में निकला, तो अब यहाँ पे हम नीचे क्या लिखेंगे बच्चों, तो नीचे हम लोग लिखेंगे यहाँ पे अतः, है ना, चूंकि डी का मान ऋणात्मक है, ठीक है, क्या लिखेंगे, ऋणात्मक है, डी का मान ऋणात्मक है, इसलिए क्या होगा, मूलों का अस्तित्व क्या होगा कि नहीं होगा, बताओ। ऋणात्मक है तो मूल का अस्तित्व होगा या नहीं होगा, नहीं होगा। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, नहीं होगा, तो आंसर में क्या लिखोगे, मूलों का अस्तित्व नहीं है, मूलों का अस्तित्व नहीं है, ठीक है। चलो इतना आप लोग पहला नंबर क्वेश्चन बन गया। अगर मूलों का अस्तित्व होता तो आगे बनाते, और नहीं है तो फिर इतना ही हो गया, ठीक है। इतना स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए दूसरा इसका क्वेश्चन में, चलिए यहाँ पे अब हम लोग दूसरा क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा यहाँ पे हम लोग लिखते हैं हल। दूसरा क्वेश्चन क्या है, यहाँ देखो, दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है three x square minus four under root three x plus four बराबर जीरो, ठीक है। तो अंडर रूट देख के डर मत जाना है, ठीक है। देखो यहाँ सॉल्व कैसे करेंगे इसको, बहुत ही आसान है। यहाँ लिखेंगे three x square minus four under root three x plus four बराबर जीरो, ठीक है। ये आप लोग का प्रश्न दिया हुआ है। अब हम लोग सबसे पहले ए बी सी का मान निकाल लेंगे, तो यहाँ लिखेंगे ए बराबर, ए बराबर कितना है बच्चों, यहाँ पे तीन है, ठीक है। और बी बराबर कितना है यहाँ पे, तो बी बराबर है minus four under root three, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे minus four under root three, ठीक है। अच्छा सी बराबर कितना है, तो सी बराबर बच्चों यहाँ पे चार दिया हुआ है, तो चार लिख देंगे। अब यहाँ पे ए बी सी का मान निकल गया, तो अब क्या करोगे, यहाँ पे लिखेंगे यहाँ पे मूल का अस्तित्व के लिए, ठीक है। क्या लिखेंगे, मूल का अस्तित्व के लिए, मूल का अस्तित्व के लिए। तो मूल के अस्तित्व के लिए हम लोग क्या निकालते हैं बच्चों, कि मूल का अस्तित्व होगा या नहीं होगा, तो उसके लिए हम लोग डी का मान निकालते हैं। तो डी का मान का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, तो डी का मान का फॉर्मूला होता है b square minus four a c. चलिए तो b कितना है बच्चों, यहाँ पे b देखिए minus under root minus four under root three है ना, तो लिखेंगे minus four under root three का होल स्क्वायर, ठीक है, माइनस फोर ए सी, तो फोर के जगह हम फोर, ए के मान के जगह हम कितना लिखेंगे तीन, और सी के जगह में चार। क्लियर है। चलो अब इसको सॉल्व करेंगे। देखो इस रूट को देख के डरना नहीं है, ठीक है। देखो माइनस फोर को अगर स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार चौके सोलह, लेकिन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। और अंडर रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो ओनली थ्री होगा, ठीक है। आप लोग को बचपन से पढ़ाते आ रहे हैं कि अंडर रूट थ्री को अंडर रूट थ्री से गुना करोगे तो ओनली थ्री होता है।
माइनस चार चौके सोलह, सोलह बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाओ, सोलह बत्तीस सोलह तीन अड़तालीस और यहाँ पे अड़तालीस, दोनों साइड अड़तालीस हो गया, तो अड़तालीस में अड़तालीस जब घटाओगे बच्चों तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा। कितना हो जाएगा, जीरो। अब यहाँ पे जो आप लोग का डी का मान जो आया वो कितना आ गया, जीरो आ गया। और जब डी का मान जीरो होता है बच्चों तो ये भी मूल का अस्तित्व होता है, और मूल का अस्तित्व होता है और उसके साथ साथ इसकी जो प्रकृति होती है, इसका जो एक्स का मान है वो समान निकलेगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पे हम लोग यहाँ नीचे में क्या लिख लेंगे, लिखेंगे मूलों का अस्तित्व है, ठीक है, अतः चूंकि चूंकि डी का मान जीरो है, है ना, डी का मान जीरो है, इसलिए मूल अस्तित्व, अस्तित्व मूल अस्तित्व और क्या होगा, वह समान होगा, है ना, मतलब कि दोनों का जो मान निकलेगा बच्चों, x का मान वो एक ही निकलेगा, समान होगा, ठीक है। देखिए यहां तक का क्लियर हो गया आप लोग को। अब देखो इसके बाद हम लोग सॉल्व करेंगे, क्यों, क्योंकि मूल का अस्तित्व है तो इसका आगे भी आप लोग को सॉल्व करना होगा, ठीक है। चलो हम लोग आगे सॉल्व करते हैं यहाँ पे। चलिए तो आगे बच्चों यहाँ पे जो प्रश्न है पहले एक बार लिख लेते हैं हम लोग। कोई इसमें हम लोग को आप लोग को सबसे पहले x का मान निकालना होगा ना, तो x का फॉर्मूला आप लोग को हम लिखवा दिए थे पहले भी, क्या लिखवाए थे, minus b plus minus plus minus under root d भी लिख सकते हो, या फिर यहाँ पे आप b square minus four A C भी लिख सकते हो, ठीक है, फोर ए सी। चलिए ये हो गया आप लोग का, और नीचे में बट्टा में टू, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला होता है। अब इसी पे आप लोग को बैठाना है और दोनों का मान निकालना है, दोनों x का, ठीक है। चलो यहाँ पे लिखेंगे x बराबर तो माइनस बी, ठीक है, तो b का मान यहाँ कितना था, तो b का मान माइनस चार अंडर रूट थ्री, ठीक है, तो यहाँ लिखेंगे माइनस चार अंडर रूट थ्री माइनस चार अंडर रूट थ्री, और ये एक फॉर्मूला वाला माइनस, ठीक है, इसलिए इसको हम लोग ब्रैकेट में लिखेंगे, ये माइनस फार्मूला वाला। फिर यहाँ पे लिखेंगे प्लस माइनस, क्या लिखेंगे, प्लस माइनस, और यहाँ पे लिखेंगे under root b square minus four A C. तो देखिए यहाँ पे b square minus four A C का फॉर्मूला का हम लोग मान कितना निकाले थे, तो निकाले थे जीरो, ठीक है, डी का मान ही को हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, तो यहाँ पे जीरो लिख देंगे, और यहाँ पे हो जाएगा नीचे टू, और ए का मान का जगह में कितना था, तो ए के जगह में था तीन, ठीक है, तो यहाँ पे लिख देंगे हम लोग तीन। चलिए अब यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, यहाँ पे इसको हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, यानी कि फोर अंडर रूट थ्री, और यहाँ पे प्लस माइनस और जीरो का मान निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, जीरो ही हो जाएगा, प्लस माइनस जीरो, और नीचे हो जाएगा तीन दूनी छः, कितना हो जाएगा, तीन दूनी छः, ठीक है। अब इसके बाद बच्चों आप लोग को क्या करना है, एक नीचे बीच में लाइन देना है, ठीक है, एक बीच में क्या करना है, लाइन देना है।
चलिए यहाँ पे तीन दूनी छः और बीच में एक लाइन दे देना है, तो लाइन दे देंगे हम लोग। और यहाँ पे लिखेंगे x बराबर, एक बार में हम लिखेंगे प्लस वाला और एक बार में हम लोग लिखेंगे माइनस वाला, ठीक है। तो four under root three plus वाला में लिखेंगे जीरो बटा छः, ठीक है। एक बार इधर लिखेंगे हम लोग माइनस वाला, क्योंकि प्लस माइनस दोनों है ना, तो अब माइनस वाला लिखेंगे, लिखेंगे four under root three minus zero बटा छः, ठीक है। अब सॉल्व करेंगे यहाँ पे हम लोग, तो देखो ये जीरो तो खत्म हो जाएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे देखो दो दूनी चार, तीन दूनी छः, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, तो हो जाएगा अंडर रूट थ्री बटा अंडर रूट थ्री। इधर भी हम लोग देखेंगे तो कितना हो जाएगा एक्स का मान, यहाँ पे ये जीरो खत्म हो जाएगा, तो यहाँ पे काटेंगे इसको तो कितना कटेगा, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, यानी कि इसका भी मान सेम आएगा। क्योंकि हम लोग पहले भी पता था बच्चों कि इसका जो मान आएगा जब डी का मान जीरो होता है तो उसका मान जो आता है वो समान आता है, ठीक है। तो दोनों का समान आ गया, क्लियर है। चलो अब हम लोग आगे बनाते हैं अगला क्वेश्चन। अच्छा अंडर रूट थ्री नहीं, यहाँ पे दो दो अंडर रूट थ्री होगा ना जी, दो अंडर रूट थ्री, तो दो अंडर रूट थ्री बाय दो अंडर रूट थ्री, यहाँ पे दो तो ही छोड़ ही दिए थे हम लोग, ठीक है। तो इतना भी आप आंसर लिख सकते हो या फिर इसको अंडर रूट थ्री को हटा भी सकते हो, तो इतना भी आंसर हो सकता है। देखो दो अंडर रूट थ्री को यहाँ पे अंडर रूट थ्री रहने दो और थ्री को हम लोग लिख सकते हैं अंडर रूट थ्री गुना अंडर रूट थ्री, बिल्कुल, और एक अंडर रूट थ्री से एक अंडर रूट थ्री काट दो तो क्या बचेगा यहाँ पे दो अंडर रूट थ्री, दो बटा अंडर रूट थ्री, है ना। तो इसी तरीके से यहाँ पे भी आप लोग कर सकते हो, यहाँ पे हम कर देते हैं, ठीक है। दो अंडर रूट थ्री है ना बटा थ्री है, तो यहाँ पे इसको हम लोग लिख सकते हैं दो अंडर रूट थ्री और ये थ्री को हम लोग लिख सकते हैं अंडर रूट थ्री गुना अंडर रूट थ्री, क्योंकि अंडर रूट थ्री को हम दो बार लिख सकते हैं, under root three under root three cut गया तो क्या बचा दो अंडर रूट थ्री, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग का दो मूल समान होगा, क्लियर है, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगला क्वेश्चन में बढ़ते हैं, हम लोग तीसरा नंबर क्वेश्चन में। तीसरा क्वेश्चन क्या है मेरे प्यारे बच्चों, तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है दो x square minus six x plus तीन बराबर जीरो, ठीक है। चलो इसको सॉल्व करते हैं, क्वेश्चन लिख लेते हैं पहले, दो x square minus six x plus तीन बराबर जीरो। चलो यहाँ पे ए बी सी का मान लिख लेते हैं। ए का मान कितना है मेरे प्यारे बच्चों, तो ए का मान जो है यहाँ पे आप लोग का दो दिया हुआ है, ठीक है। तो ए के जगह में दो हो जाएगा, बी का मान कितना है माइनस सिक्स, ठीक है, माइनस सिक्स, और सी के जगह में कितना है आप लोग का, सी बराबर तीन है, ठीक है। चलो अब हम लोग यहाँ क्या लिखेंगे, मूलों के अस्तित्व के लिए, है ना, मूलों का अस्तित्व के लिए, तो मूलों के अस्तित्व के लिए हम लोग क्या करेंगे बच्चों, डी का मान निकालेंगे। तो डी का मान कितना होता है, b square minus four A C, b square minus four A C, ठीक है। चलो अब यहाँ पे हम लोग देखेंगे बी, बी का मान कितना है, बी का मान माइनस सिक्स है, तो माइनस सिक्स का क्या कर देंगे, स्क्वायर कर देंगे, प्लस माइनस दे देंगे, फोर लिखेंगे। ए के जगह में कितना है, तो ए के जगह में दो है और सी के जगह में तीन है। यहाँ पे लिखेंगे छह छह छत्तीस हो गया, माइनस माइनस कैंसिल हो जाएगा, जब भी स्क्वायर करते हैं तो माइनस हट जाता है ना।
चार दूनी आठ तिया चौबीस, चौबीस हो गया। तो छत्तीस में से चौबीस घटाओगे कितना बचेगा, बारह बचेगा। तो d बराबर कितना मान आ गया मेरे प्यारे बच्चों, तो d बराबर बारह आ गया, यानी कि धनात्मक आ गया। क्या आ गया, धनात्मक आ गया। और हमने क्या बताया था, जब धनात्मक आएगा बच्चों तो भी आप लोग का मूल का अस्तित्व होगा, ठीक है। लिखेंगे चूंकि d का मान धनात्मक है, धनात्मक है, इसलिए मूल जो होगा वो अस्तित्व, अस्तित्व तथा अलग अलग होगा, वह अलग अलग होगा, है ना, अलग अलग होगा। यानी कि जब इसका x का मान अभी निकालोगे ना तो अलग अलग मान आएगा, होगा, ठीक है। चलो तो हमने क्या बताया बच्चों, कोई क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था कि अगर मूल का अस्तित्व है तो आपको इसको ज्ञात करना है। चलो हम लोग इसको ज्ञात करते हैं अगले पेज पे। चलिए इसका ज्ञात ज्ञात करने के लिए फॉर्मूला क्या था बच्चों, x बराबर था minus b plus minus under root b square minus four a c, b square minus four a c, b square minus four a c. यहाँ पे आप d भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे लिखेंगे टू ए। चलो आ जाओ यहाँ पे माइनस बी, बी का मान कितना है मेरे प्यारे बच्चों, तो बी का मान है माइनस छः, ठीक है, कितना है माइनस छः, तो यहाँ माइनस लिखेंगे और माइनस छः यहाँ पे लिखेंगे, क्योंकि ये एक फार्मूला वाला माइनस है और ये आपका माइनस छः दिया हुआ था। यहाँ लिखेंगे प्लस माइनस और यहाँ लिखेंगे अंडर रूट। अब यहाँ पे b square minus four a c कितना आया था मान देखो तो एक बार, b square minus four a c का, b square minus four a c का मान आया था बारह, कितना आया था बारह, तो आप यहाँ पे कितना लिखोगे बारह, ठीक है। और नीचे कितना हो जाएगा बच्चों, तो नीचे हो जाएगा टू, ए का मान कितना था, तो ए का मान था यहाँ पे हम लोग का टू, तो यहाँ लिख देंगे हम लोग टू, ठीक है। अब देखो यहाँ पे माइनस माइनस प्लस, यहाँ पे हो जाएगा प्लस माइनस, और बारह का अगर वर्गमूल निकालते हैं तो कितना लिख सकते हो, बारह को यहाँ पे दो लिख सकते हो, दो को बाहर निकाल दो और अंडर रूट थ्री, ठीक है, दो दूनी चार तिया बारह, ठीक है, इसका वर्गमूल निकालोगे तो दो अंडर रूट थ्री निकलेगा। अब यहाँ पे नीचे कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। अब देखो बच्चों यहाँ पे कि यहाँ पे प्लस और माइनस है तो हम बीच में एक लाइन देंगे, क्या देंगे बीच में हम एक लाइन देंगे। चलिए अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये एक्स एक्स जाएगा यहाँ पे, ठीक है। एक बार x का मान आ जाएगा सिक्स प्लस, है ना, एक बार प्लस लेना और एक बार माइनस लेना, तो अभी हम प्लस लेते हैं two under root three by four, ठीक है। और जब हम इधर लेंगे बच्चों तो इधर कितना हो जाएगा x बराबर, अगर हम माइनस लेंगे तो सिक्स प्लस माइ प्लस लिए थे ना, अगर माइनस ले लो तो minus two under root three बटा चार, ठीक है। तो इतना भी आप आंसर लिख सकते हो कि दोनों का मान अलग अलग आया, एक माइनस में आया एक प्लस में आया। या फिर बच्चों इसको और भी सॉल्व कर सकते हो, दोनों में कॉमन क्या नजर आ रहा है, दोनों में तो दोनों में जो कॉमन नजर आ रहा है बच्चों वो आ रहा है दो, तो दो निकाल दो, तो अंदर में क्या बचा यहाँ पे तीन बचा, दो तिया छः, यहाँ दो निकल गया तो अंडर रूट थ्री बचा, यहाँ पे कितना हो गया फोर, ठीक है। तो आप काट सकते हो दो दूनी चार, तो यहाँ पे अंदर नीचे क्या बचा, three plus under root three by two, ये आपका एक मान निकल गया, ठीक है, ये आप लोग का एक मान निकल गया। और एक और मान यहाँ पे हम निकालेंगे, देखो अगर माइनस लेके चलेंगे यहाँ पे, एक देखो ये दोनों में कॉमन के नजर आ रहा है तो दो नजर आ रहा है, तो दो निकाल दो तो अंदर क्या बचा, तीन बचा, और यहाँ पे भी जब दो निकल गया तो यहाँ पे क्या बचा, कुछ नहीं बचा तो अंडर रूट थ्री बचा, और यहाँ पे नीचे हो जाएगा फोर, दो दूनी चार, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बच गया, three minus under root three by two, ठीक है। तो देखो दोनों का मूल जो आया बच्चों वो अलग अलग आया कि नहीं, एक में प्लस में आया और एक में माइनस माइनस में आया, ठीक है। हमने बताया था कि जब डी का मान धनात्मक होगा तो उसका मूल जो होगा वास्तविक और अस्तित्व होगा और अलग अलग होगा, ठीक है। तो ये आपका तीसरा क्वेश्चन हो गया, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। चलिए क्लियर है। अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर टू में। क्वेश्चन नंबर टू यहाँ पे दिया हुआ है, देखो क्या दिया हुआ है, निम्न प्रत्येक द्विघात समीकरण में k का मान ज्ञात कीजिए कि उसके दो बराबर मूल हो, ठीक है। तो दो प्रश्न दिया गया है, पहला नंबर हम लोग यहाँ से सॉल्व करते हैं, k का मान निकालना है, ठीक है, और मूल क्या बोल रहा है कि मूल जो है बराबर मूल होगा, ठीक है। तो पहले प्रश्न लिख लेते हैं और एकदम स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं। लिखेंगे two x square plus k x plus three बराबर जीरो, ठीक है, ये आप लोगों का क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे हम लोग ए का मान कितना दिया हुआ है, ए का मान, ए का मान दो दिया हुआ है। अच्छा बी के मान कितना हो जाएगा, तो एक्स के पहले क्या है सर, कुछ नहीं है, के है, हाँ तो के ही ना हो जाएगा, बिल्कुल के हो जाएगा। सी का मान कितना हो जाएगा यहाँ पे, तो तीन है तो तीन लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ तक निकालने के बाद बच्चों आप लोग को यहाँ लिखना है प्रश्नानुसार, क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार, ठीक है, प्रश्नानुसार। तो प्रश्नानुसार आप देखिए बच्चों तो क्या बोल रहा है कि उसके दो बराबर मूल है, ठीक है, क्या बोल रहा है, बराबर मूल, बराबर मूल मतलब कि समान मूल है ना, बराबर मूल। और बराबर मूल में क्या होता है बच्चों कि डी का मान जो होता है वो कितना होता है, जीरो होता है। बराबर मूल में क्या होता है, डी का मान जीरो होता है। जब डी का मान जीरो होता है तभी ना हम लोग बराबर मूल निकालते हैं, बिल्कुल। अब डी बराबर फॉर्मूला क्या होता है, तो होता है b square minus four a c, ठीक है, और बराबर में क्या लिख देंगे, जीरो लिख देंगे, ठीक है। अब इस पे हम लोग इसको बैठा देंगे और मान निकाल देंगे के का, ठीक है। बी स्क्वायर, बी कितना है बच्चों यहाँ पे, तो के है, तो यहाँ पे लिखेंगे के का square minus four a c, four के जगह फोर, ए का मान कितना है टू, तो टू लिख देंगे, और सी का मान कितना है तो तीन है, तो तीन लिख देंगे, बराबर में जीरो। यहाँ पे के स्क्वायर का के स्क्वायर हो जाएगा माइनस चार दूनी आठ, आठ तीन चौबीस, तो यहाँ पे लिख देंगे चौबीस बराबर जीरो। अब के स्क्वायर को यहीं रहने दो, ये चौबीस को इधर ले आ जाओ, तो ये माइनस में है, चौबीस इधर आके प्लस में हो जाएगा, ठीक है। अब ये के स्क्वायर जो है बच्चों, ये के स्क्वायर इधर आके हो जाएगा ये अंडर रूट में ट्वेंटी फोर, ठीक है। चलो यहाँ पे बना देते हैं।
ये टेढ़ा क्या चल जाता है जी। हाँ, अब यहाँ पे k बराबर क्या हो जाएगा बच्चों, तो अंडर रूट ट्वेंटी फोर को आप वर्गमूल जब निकालोगे बच्चों तो अंडर रूट ट्वेंटी फोर को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, दो गुना दो, दो दूनी चार, चार तिया बारह, चार तिया बारह और बारह दूनी चौबीस, ठीक है, इस तरीके से लिख सकते हैं। अब दो दो का पेयर बना दो और वो बाहर निकाल दो, तो यहाँ पे दो का पेयर बन गया तो दो बाहर निकल गया, अंदर में क्या बचा, तीन और दो बचा, तो तीन दूनी छह, यानी कि दो अंडर रूट छह जो होगा इसका आंसर हो जाएगा बच्चों, ठीक है। दो अंडर रूट छह जो हो जाएगा ये आपका आंसर हो जाएगा के का मान, ठीक है। तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलो आगे बनाते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है बच्चों, सेम इसी तरीके का प्रश्न है, बहुत ही आसान है। चलो इसको बनाते हैं हम लोग, यहाँ पे लिखेंगे हल। दूसरा नंबर, पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं, क्या लिखा हुआ है, के एक्स, के एक्स, यहाँ पे लिखेंगे एक्स माइनस टू और प्लस में छह बराबर जीरो है। जब सबसे पहले इसको सॉल्व कर लो, सॉल्व करेंगे तभी ए बी सी का मान निकलेगा। तो के एक्स को एक्स से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, के एक्स स्क्वायर हो जाएगा। के एक्स को दो से गुना करेंगे तो के दो एक के एक्स हो जाएगा, है ना, दो के एक्स, ठीक है, दो के एक्स, उसके बाद प्लस छह बराबर जीरो, ठीक है। अब यहाँ पे ए का मान कितना हो गया, तो ए का मान हो गया यहाँ पे के, और बी का मान कितना हो गया, तो बी का मान हो गया टू के माइनस में टू के, और सी का मान कितना हो गया यहाँ पे, सी का मान हो गया छह, ठीक है। तीनों का मान निकल गया बच्चों, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार, जिस तरीके का पीछे वाला हम लोग लिखे थे, लिखेंगे प्रश्नानुसार। प्रश्नानुसार क्या दिया हुआ है कि बराबर मूल होगा, क्या होगा, बराबर मूल। और जब बराबर मूल कब होता है बच्चों, जब d का मान क्या होता है, जीरो होता है। अब d का मान का फॉर्मूला क्या होता है, b square minus four A C बराबर जीरो। तो बी स्क्वायर, बी कितना है बच्चों यहाँ पे माइनस टू के है, तो यहाँ लिखेंगे माइनस टू के का whole square minus four, four हो गया। सी के जगह में कितना लिखेंगे, ए के जगह में कितना लिखेंगे, फोर के बाद के है ना, ए के जगह में क्या है, के है, सी के जगह में कितना है, छह, तो छह लिख देंगे बराबर जीरो। यहाँ पे टू के का स्क्वायर करेंगे बच्चों तो कितना हो जाएगा, दो दूनी चार, चार के स्क्वायर हो जाएगा, माइनस यहाँ पे छह चौके चौबीस, चौबीस के हो जाएगा यहाँ पे, बराबर में क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। चलो अब इधर सॉल्व करते हैं हम लोग लाइन दे करके। हाँ, अब देखो यहाँ पे ये फोर के लिख देंगे, यहाँ पे फोर के स्क्वायर, और ये माइनस चौबीस के है, इधर आके हम किस में कर देंगे, प्लस में चौबीस के लिख देंगे, किस में लिख देंगे, प्लस में चौबीस के। चलो ये फोर के स्क्वायर को के स्क्वायर रहने दो, यहाँ पे चौबीस के लिखा हुआ है, ये फोर इधर आके डिवाइड में हो जाएगा, तो चार छक चौबीस हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा बच्चों, के स्क्वायर बराबर छह के, ठीक है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, कि यहाँ पे दो के है और यहाँ पे एक के है, ठीक है। तो इसको हम लोग इस तरीके से भी काट सकते हैं। कैसे काट सकते हैं बच्चों, यहाँ पे के है ना, ये के जो है ना, यहाँ पे के स्क्वायर है ना, यहाँ पे, तो यहाँ पे दो के लिख सकते हैं, के इंटू के, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, के हो जाएगा, ठीक है, छह के। ये के से के यहाँ पे आके कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ गुना में है, इधर आके किसमें हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप के से के कैंसिल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे के बराबर कितना हो गया, छह हो गया, ठीक है। के का मान कितना हो गया बच्चों, छह हो गया। तो आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। समझ में आ गया, के का मान भी निकल गया हमारा, ठीक है। चलो अब तीसरा प्रश्न में बढ़ते हैं हम लोग। तीसरा प्रश्न क्या बोला है कि क्या ऐसी आम की बगिया बनाना संभव है जिसकी लंबाई चौड़ाई दुगुनी, चौड़ाई से दुगुनी हो और उसका क्षेत्रफल 800 मीटर स्क्वायर हो? यदि है तो उसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करना है, ठीक है। तो बहुत ही आसान सवाल है बच्चों। देखो बनाना कैसे है। सबसे पहले एक मान लेते हैं कि ये आम का बगिया है, और आम का बगिया में बच्चों आप लोग को इसमें चौड़ाई को हम मान लेते हैं एक्स, तो लंबाई कितना हो जाएगा, जिसकी लंबाई जो है चौड़ाई से दुगुनी है, मतलब चौड़ाई का ये दुगुना, मतलब दो गुना यानी कि टू एक्स, है ना। तो ये आप लोग का हो गया। अब यहाँ पे इसके बाद हम लोग प्रश्न अनुसार बनाएंगे। चलो हम लोग यहाँ से सॉल्व करते हैं और तैयारी करते हैं अपना हल को पाने के लिए। क्या लिखेंगे, माना, माना आम की बगिया की चौड़ाई है ना, लिखेंगे आम की बगिया की चौड़ाई। तो आम की बगिया की चौड़ाई को हम लोग क्या मान लेंगे मेरे प्यारे बच्चों, तो x मान लेंगे, और तथा आम की बगिया की लंबाई को हम लोग मान लेंगे, ये कितना, चौड़ाई से क्या है, लंबाई दुगुना है, तो टू एक्स मान लेंगे, ठीक है। अब नीचे हम लिखेंगे बच्चों प्रश्नानुसार, क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार। तो प्रश्नानुसार अगर देखें बच्चों की दोनों का जो है, दोनों का जो क्षेत्रफल है, है ना, मतलब इस आम की बगिया का क्षेत्रफल है वो कितना है, 800 मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो लिखेंगे यहाँ पे आम की बगिया का क्षेत्रफल, है ना, आम की बगिया का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल कितना दिया बच्चों, 800 मीटर स्क्वायर, ठीक है। तो 800 लिख दिए। अच्छा, आम का बगिया जो है किस तरीके से है, आयत का जैसा है, क्योंकि लंबाई और चौड़ाई अलग अलग है तो आयत है, और आयत का क्षेत्रफल क्या होता है बच्चों, तो आयत का क्षेत्रफल होता है लंबाई गुने चौड़ाई। क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई बराबर कितना हो जाएगा, 800। अच्छा, लंबाई कितना माने हो तो x माने हो तो x लिख देंगे, चौड़ा नहीं, लंबाई कितना माने हो, सॉरी, लंबाई टू एक्स माने हो तो टू एक्स लिख देंगे, और चौड़ाई कितना माने मेरे बच्चों, तो x माने हो तो x लिख देंगे, बराबर लिख देंगे 800। तो टू एक्स को एक्स से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर बराबर 800, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा यहाँ पे, 800 बटा दो, तो काट दोगे तो कितना हो जाएगा, 400, ठीक है। तो एक्स स्क्वायर बराबर कितना हो गया हमारे पास, 400 हो गया।
ठीक है, तो x बराबर कितना हो जाएगा, तो अंडर रूट चार सौ हो जाएगा। और जब इसका वर्गमूल निकालोगे तो कितना बच्चे बन जाएगा, बीस बन जाएगा। ठीक है, चार सौ का जब वर्गमूल निकालोगे तो बीस निकल जाएगा, यानी कि x का मान जो है मेरे प्यारे बच्चों वो आपका निकल गया। ठीक है, जब x का मान निकल गया तो यहाँ पे हम नीचे लिख सकते हैं, या नीचे आप लिख लेना अतः, अतः चौड़ाई इज इक्वल टू, चौड़ाई को कितना माने थे, x माने थे, तो x का मान कितना आ गया बच्चों, तो बीस आ गया, तो बीस हो जाएगा इसका, है ना। और लंबाई कितना माने थे बच्चों, तो लंबाई जो माने थे हम लोग टू एक्स माने थे, तो कितना हो जाएगा टू गुना एक्स, एक्स का मान बीस बराबर कितना हो जाएगा दो दूनी चार, यानी कि चालीस, यानी कि चौड़ाई जो हो गया बीस निकल गया और लंबाई जो निकल गया वो चालीस निकल गया। आपका प्रश्न में भी बोला गया था कि चौड़ाई का दुगुना लंबाई है, तो बिल्कुल दुगुना है, तो ये बिल्कुल संभव है। ठीक है, संभव कब नहीं होता बच्चों, जब आपका x का मान ऋणात्मक में आ जाता, माइनस में हो जाता या फिर जीरो हो जाता, तब ये संभव नहीं होता। लेकिन यहाँ पे धनात्मक आया और इसका हम लोग सॉल्व भी, सॉल्यूशन भी निकाल लिए, लंबाई चौड़ाई भी ज्ञात कर लिए और ये एक संभव है। ठीक है, इस तरीके का आम का बगिया बनाना संभव है। चलिए इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है क्या, फोर नंबर। फोर नंबर क्या है मेरे प्यारे बच्चों, क्या निम्न स्थिति संभव है, यदि है तो उनकी वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। क्या है क्वेश्चन कि दो मित्रों की आयु का योग बीस वर्ष है, चार वर्ष पूर्व उनकी आयु का गुणनफल अड़तालीस था। ठीक है, चलो सॉल्व करते हैं हम लोग। यहाँ लिखेंगे हल, और देखो दो, दो मित्र का जो आयु है ना, दो मित्र का जो उम्र है वो बीस वर्ष है। ठीक है, तो हम पहला मित्र को एक्स मान लेते हैं और दूसरा मित्र को हम लोग क्या मान लेते हैं, वाई मान लेते हैं। ठीक है, तो लिखेंगे माना y मान सकते हैं या फिर बीस माइनस एक्स भी मान सकते हैं। माना अ, पहला मित्र, पहला मित्र की आयु, पहली मित्र की आयु को हम लोग मान लेंगे मेरे प्यारे बच्चों एक्स मान लेंगे। ठीक है, और इसी तरीके से लिखेंगे तथा दूसरा मित्र की आयु, तो दूसरा मित्र की आयु कितना हो जाएगा बच्चों, देखो पहला मित्र का और दूसरा मित्र का, मतलब पहला मित्र ए और दूसरा मित्र बी, दोनों के आयु का योग जो है ना बीस है। तो पहला मित्र के आयु को हम लोग एक्स मान लिए तो दूसरा मित्र की आयु कितना हो जाएगा, दूसरा मित्र की आयु, तो ये एक्स इधर आ जाएगा तो माइनस में एक्स हो जाएगा, है ना, मतलब बी बराबर बीस माइनस एक्स। दूसरा मित्र का जो आयु हो जाएगा बच्चों वो हो जाएगा बीस माइनस एक्स हो जाएगा। ठीक है, पहला मित्र की आयु एक्स और दूसरे मित्र की आयु बीस माइनस एक्स, है ना। चलो अब यहाँ पे हम लोग लिखेंगे प्रश्नानुसार। ठीक है, प्रश्नानुसार से पहले एक चीज और लिख लो यहाँ पे, चलो लिख देते हैं प्रश्नानुसार ही।
प्रश्नानुसार क्या बोला, चार वर्ष पूर्व, है ना, चार वर्ष पूर्व, यहां लिख देंगे चार वर्ष पूर्व। चार वर्ष पूर्व का मतलब है बच्चों चार वर्ष पहले, और चार वर्ष पहले जब है बच्चों तो पहला मित्र का आयु कितना हो जाएगा, पहला मित्र के आयु कितना हो जाएगा, तो पहला मित्र का आयु हो जाएगा, अभी अगर x वर्ष है तो चार वर्ष पहले कितना हो जाएगा, x माइनस चार वर्ष। अच्छा, दूसरा मित्र की आयु कितना हो जाएगा, तो दूसरा मित्र का भी चार घटा देंगे, चार वर्ष पहले होगा तो चार घटा देंगे, तो बीस माइनस एक्स माइनस फोर, ठीक है, इसको सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, बीस में से चार घटाए तो सोलह माइनस एक्स, ठीक है। तो पहला मित्र की आयु x माइनस फोर और दूसरा मित्र की आयु सोलह माइनस एक्स, ठीक है, ये कब, चार वर्ष पूर्व, चार वर्ष पहले, है ना, चार वर्ष पहले। चलो अब हम लोग आगे बनाते हैं। हाँ, क्या बोला कि दोनों चार वर्ष पहले का जो आयु है उसका गुणनफल, दोनों का गुणनफल अड़तालीस था, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे कि पहला मित्र का आयु कितना है, x माइनस फोर, और दूसरी मित्र की आयु चार वर्ष पहले वाला कितना था, तो सोलह माइनस एक्स, ठीक है, और दोनों का गुणनफल जो था दिया हुआ बच्चों कितना, अड़तालीस दिया हुआ है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो सोलह को एक्स से गुना करेंगे तो सोलह एक्स हो जाएगा, ठीक है, एक्स को एक्स से गुना करेंगे तो आ, कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और माइनस फोर को सोलह से करेंगे तो सोलह बत्तीस सोलह तेरह अड़तालीस, सोलह चौके कितना हो जाता है छप्पन, सोलह बत्तीस सोलह तेरह अड़तालीस, सोलह चौके छप्पन, छह चौके चौबीस, चौवन ना, चौसठ, सोलह चौके चौसठ ना होता है, बिल्कुल चौसठ, ठीक है। फिर चार को एक से गुना करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार को चार एक्स हो जाएगा, यहाँ पे लिख देंगे अड़तालीस, ठीक है। अब देखो इसको अरेंज कर लेंगे, ठीक है, चलो अरेंज करते हैं हम लोग। यहाँ पे माइनस एक्स को पहले लिखते हैं, माइनस एक्स स्क्वायर वाला, तो माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ पे सोलह एक्स और ये चार एक्स, तो सोलह एक्स और चार एक्स कितना हो जाएगा, बीस एक्स, और यहाँ पे minus sixty four, minus sixty four, और ये अड़तालीस इधर आके माइनस फोर्टी एट में हो जाएगा, ठीक है। बराबर में क्या बचा इधर, कुछ नहीं बचा तो जीरो बचा, ठीक है। चलो अब इसको हम लोग थोड़ा सा कर लेते हैं ऊपर। चलो अब यहाँ पे देखो बच्चों, यहाँ पे कि माइनस एक्स हो गया, यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, और यहाँ पे प्लस में हो गया बीस एक्स, और ये minus minus plus sign minus का रहेगा लेकिन जुड़ जाएगा, तो आठ चार बारह का दो हाथ बचा एक, छह चार दस और एक ग्यारह, एक सौ बारह बराबर जीरो हो गया, ठीक है, इतना मान आ गया। अब इसके बाद हम लोग क्या करना है बच्चों कि इसका स्थिति संभव है कि नहीं है वो चेक करना है, और उसका स्थिति संभव चेक करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, डी का मान निकालेंगे, ठीक है। किसका मान निकालेंगे, डी का मान निकालेंगे। चलो डी का मान निकालते हैं हम लोग अगले पेज पे।
चलिए यहाँ पे हम लोग डी का मान निकालते हैं और हम लोग चेक करते हैं क्या ये स्थिति संभव है या नहीं है, ठीक है। हाँ, यहाँ पे बच्चों ए का मान कितना हो जाएगा हमारे पास, कुछ नहीं है तो माइनस एक। अच्छा बी का मान कितना हो जाएगा, बीस हो जाएगा, और सी का मान कितना हो जाएगा, माइनस एक सौ बारह हो जाएगा। चलिए अब बनाते हैं हम लोग डी का बराबर, डी बराबर क्या हो जाएगा, B square minus four A C. चलिए डी बी बी कितना है बच्चों, तो बीस है, तो बीस का कितना हो जाएगा, बीस का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस फोर इंटू ए कितना मान, मान है, एक है, और सी का मान कितना है, एक सौ बारह है, ठीक है। चलो इसके हम लोग करेंगे दो दूनी चार सौ हो जाएगा, और माइनस इधर गुना करो फटाक से, माइनस माइनस एक सौ बारह को एक से गुना करेंगे तो प्लस एक सौ बारह, और एक सौ बारह को चार से गुना करेंगे। चलो करते हैं एक सौ बारह को चार से, चार दूनी आठ, ग्यारह चौके चौवालीस, कितना हो गया, चार सौ अड़तालीस हो गया। अब चार सौ को अड़तालीस से जब घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, अड़तालीस होगा, साइन किसका होगा, माइनस का। यानी कि मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे डी का जो मान निकल गया वो कितना निकल गया, डी का मान जो निकल गया यहाँ पे वो माइनस में निकल गया। तो बताओ जब डी का मान माइनस में निकलता है तो क्या ये स्थिति संभव होता है, क्या ये मूलों का अस्तित्व होता है, तो नहीं होता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लास्ट में लिख देंगे यह स्थिति संभव नहीं है, है ना, यह स्थिति संभव नहीं है, ठीक है। तो ये आपका इसका आंसर हो गया, ठीक है। इसको नोट डाउन कर लो आप लोग, पहला पेज ये है आप लोग का, इसको नोट कर लो, उसके बाद इसको कर लेना, ठीक है। चलो अब आगे हम लोग बनाते हैं इसका लास्ट सवाल है मेरे प्यारे बच्चों, लास्ट सवाल है, बहुत ही आसान है। क्या लिखा हुआ है, क्या परिमाप 80 मीटर और क्षेत्रफल 400 मीटर के एक पार्क को बनाना संभव है, यदि है तो उसकी लंबाई और चौड़ाई ज्ञात करना है। चलो बनाते हैं इसको भी हम लोग। यहाँ लिखेंगे हल, है ना। देखो एक पार्क है और पार्क का लंबाई चौड़ाई अलग अलग है, ठीक है। तो आयत जैसा होगा, जब लंबाई अलग है और चौड़ाई अलग है तो इसका आयत जैसा होगा, ठीक है। तो हम यहाँ लिख लेंगे माना पार्क की पार्क की चौड़ाई, चौड़ाई को हम लोग मान लेंगे मेरे प्यारे बच्चों एक्स मान लेंगे, कितना मान लेंगे एक्स, और लंबाई को इस बार हम लोग ना वाई मान लेते हैं, ठीक है। इसको एक्स मान लेते हैं चौड़ाई को, और इसको मान लेते हैं वाई, ठीक है। चलो अब इसके बाद देखिए यहाँ पे परिमाप दिया हुआ है, ठीक है। अगर हम बात करें पहला, है ना, प्रथम, यहाँ पे लिखेंगे प्रश्नानुसार या फिर प्रथम शर्त। चलिए यहाँ पे लिखेंगे प्रथम शर्त अनुसार, शर्त अनुसार प्रथम शर्त में क्या बोल रहा है बच्चों कि परिमाप जो इसका दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है, अस्सी दिया हुआ है। और आयत का जो इस किस आकार में, आयत आकार में, और आयत का परिमाप क्या होता है, दो गुने लंबाई जोड़ चौड़ाई, लंबाई जोड़ चौड़ाई।
ठीक है, बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, 80 हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो लंबाई कितना, लंबाई का लंबाई लिख देंगे यहाँ पे और चौड़ाई लिख देंगे, और ये जो दो है बच्चों इधर इंटू में इधर आके किसमें हो जाएगा, डिवाइड में हो जाएगा। तो एक कट जाएगा तो कितना बार में कटेगा, 40 बार। अच्छा लंबाई को कितना माने हैं, एक्स माने हैं, और चौड़ाई को कितना माने हैं, वाई माने हैं, और बराबर कितना हो गया 40। इसको आप समीकरण 1 मान लो, ठीक है, इसको क्या मान लो आप, समीकरण 1 मान लो। चलो अब आगे देखते हैं, आगे बनाते हैं इसका कि दूसरा शर्त के अनुसार अगर हम लोग देखें तो क्या होगा। दूसरा शर्त के अनुसार बोला इसका क्षेत्रफल 400 ना, चलो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे दूसरा शर्त अनुसार या फिर द्वितीय, कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे, द्वितीय शर्तानुसार। तो दूसरा शर्त अनुसार क्या बोला बच्चों की जो क्षेत्रफल है इसका, जो क्षेत्रफल है आयत आकार का है ना, तो क्षेत्रफल है वो दिया हुआ है 800। कितना दिया हुआ 800। एक बार चेक कर लेंगे क्या 800 ही है या फिर दूसरा है, ठीक है, मैं देख लेता हूँ 800 ही है या दूसरा है। बिल्कुल 800 है, नहीं 400 है, सॉरी 400 है यहाँ पे, अभी हमने गड़बड़ कर देता, चलो इसको हटा देते हैं। 400 है, क्षेत्रफल कितना दिया हुआ बच्चों, 400 दिया हुआ है, 400 लिख देते हैं। अच्छा आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, है ना, पार्क का क्षेत्रफल भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और पार्क किस आकार का, आयत का, तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुने चौड़ाई होता है, और बराबर में यहाँ पे 400 हो जाएगा। तो लंबाई को कितना माने थे हम लोग, एक्स माने थे, और चौड़ाई को वाई माने थे, बराबर कितना हो जाएगा, 400 हो जाएगा। यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये समीकरण 2 हो गया मेरे प्यारे बच्चों। अब क्या करेंगे यहाँ पे समीकरण, समीकरण 2 में किसका मान रख देंगे, यहाँ पे देखो ये x प्लस वाई बराबर 40 है ना, तो इसको थोड़ा सा एक्सचेंज कर दो, इसको ऐसा कर दो कि x का मान यहाँ पे निकाल लो। तो x का मान अगर निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे x का मान 40 और ये y जो है इधर प्लस में तो इधर आके माइनस में हो जाएगा, ठीक है, ये किसमें हो जाएगा, माइनस में y हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे समीकरण 2 में किसका मान, x का मान रखने पर, x का मान रखने पर। चलिए अब हम लोग यहाँ पे समीकरण 2 कितना है वो लिख लेंगे, तो x गुना y है और यहाँ पे बराबर में कितना है 400 है। तो x का मान कितना आया था, तो 40 माइनस वाई था, तो 40 माइनस यहाँ पे लिख देंगे y और यहाँ पे गुना में लिख देंगे y बराबर 400, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इसको इससे गुना करेंगे कितना हो जाएगा, 40 y माइनस वाई को y से गुना करेंगे तो वाई स्क्वायर बराबर में हो जाएगा 400, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग, ये माइनस वाई स्क्वायर को हम लोग पहले लिख देंगे तो माइनस वाई स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पे 40 जो है ये आपका प्लस में 40 वाई हो जाएगा और बराबर में यहाँ पे हो जाएगा 400। या फिर अगर बराबर में इधर नहीं लिखना चाहते तो इधर में ही लिख दो 400, लेकिन माइनस में, क्योंकि बराबर का ये साइड आएगा तो माइनस में हो जाएगा। अब ये आपका समीकरण मेरे प्यारे बच्चों बन गया, ठीक है। क्या बन गया यहाँ पे आप लोग का समीकरण बन गया।
ठीक है, अब इस समीकरण को हम लोग को क्या करना है, इसको हम लोग सबसे पहले चेक करना है, डी का मान निकालना है, और डी का मान जब निकल जाएगा तो देखना है कि क्या ये स्थिति संभव है या नहीं है। ठीक है, चलो यहाँ पे हम बनाते हैं, एक बार इसको हम अच्छे से कॉपी कर लेते हैं। चलिए इसको अगले पेज पे हम ले जाते हैं। हाँ, अब देखो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले चेक करेंगे कि क्या इसका मूल का अस्तित्व है या नहीं है। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, डी का मान निकालेंगे। ठीक है, जहाँ पे ए बराबर लिख लेंगे, ए बराबर कितना दिया हुआ है, तो ए बराबर जो दिया हुआ है यहाँ पर बच्चों माइनस वाई स्क्वायर है तो माइनस वन दिया हुआ है। ठीक है, और बी बराबर कितना दिया हुआ है, तो बी बराबर यहाँ पे चालीस दिया हुआ है, और सी बराबर कितना दिया हुआ है, माइनस चार सौ। ठीक है, अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे निकालेंगे डी का मान, तो डी का मान कितना निकल जाएगा, B square minus four A C. ठीक है, देखते हैं संभव है या नहीं। तो बी स्क्वायर मतलब कि चालीस का square minus four into A के मान के जगह हम कितना लिखेंगे, माइनस एक, और सी के जगह में माइनस चार सौ। चलो सॉल्व करते, चार चौके सोलह सौ हो गया यहाँ पे, और यहाँ पे करेंगे तो चार एक चार, चार चौके सोलह सौ, कितना हो जाएगा सोलह सौ। ठीक है, अब जब सोलह सौ हो गया तो इसका मान आ गया जीरो, यानी कि डी का मान जो हो गया बच्चों वो जीरो हो गया। और जब जीरो आएगा या फिर धनात्मक में आएगा तो ये स्थिति संभव है। क्या लिखेंगे यहाँ, यह स्थिति संभव है, यह स्थिति संभव है। ठीक है, संभव है। ठीक है, मतलब कि ये जो पार्क हम बना रहे हैं, ये जो पार्क है वो क्या है, संभव है, ये, ये स्थिति में संभव है। अब जब संभव है तो इसको क्या बोला है कि उसकी लंबाई और चौड़ाई भी ज्ञात करना है। चलो ज्ञात करते हैं हम लोग लंबाई और चौड़ाई। तो इसके लिए हम लोग फार्मूला हमने क्या बताया था, x बराबर क्या होता है, minus B plus minus under root B square minus four A C, ठीक है, अंडर रूट डी भी लिख सकते हैं यहाँ पे, बटा टू ए, बटा में टू ए। चलो बनाते हैं इसको, माइनस बी, तो बी कितना है बच्चों यहाँ पे चालीस है और यहाँ पे माइनस बी है तो माइनस चालीस हो जाएगा प्लस माइनस, और यहाँ पे under root B square minus four A C का मान कितना था, तो हम लोग जस्ट निकाले थे यहाँ पे B square minus four A C का मान कितना निकाले हैं, यहीं पे निकाले हैं ना, हाँ देखो जीरो आया तो जीरो लिख देंगे यहाँ पे, और नीचे में हो जाएगा हमारे पास टू ए, ए का मान कितना था मेरे प्यारे बच्चों, तो माइनस एक था, तो माइनस एक लिख देंगे यहाँ पे। ठीक है, बराबर दे देंगे तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस चालीस और प्लस माइनस जीरो का वर्गमूल जरूर जीरो ही हो जाएगा, तो प्लस माइनस जीरो और यहाँ पे हो जाएगा माइनस दो। ठीक है, अब जब इतना निकल जाएगा मेरे प्यारे बच्चों तो इसके बाद एक बीच में लाइन दे देना, क्या दे देना, लाइन दे देना, और आधा इधर सॉल्व करना आधा इधर। ठीक है, अब यहाँ पे देखो थोड़ा सा ऊपर कर देते हैं और ऊपर हम बना देते हैं ना, हम्म, बीच में क्या कर देना, एक लाइन दे देना।
मेरे लाइन भी जो है ना टेढ़ा चल जाता है, अरे गजब भाई, चलो चलो कोई बात नहीं। तो x बराबर क्या दे दोगे यहाँ पे, माइनस चालीस, और एक बार प्लस लेना, ठीक है, एक बार प्लस जीरो बटा माइनस टू, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस चालीस और जीरो का कोई वैल्यू नहीं है तो माइनस टू, तो माइनस माइनस कैंसिल, तो बीस दूनी चालीस। इधर भी हम लोग क्या करेंगे, सेम यही काम करेंगे, माइनस चालीस लिखेंगे और एक बार प्लस लिए तो अब यहाँ पे माइनस लेंगे और नीचे दे देंगे माइनस टू, यहाँ जीरो का कोई वैल्यू नहीं है तो माइनस चालीस बटा माइनस टू, तो माइनस माइनस कट जाएगा तो बीस दूनी चालीस, यानी कि x का मान जो बच्चों यहाँ पे भी बीस आया और यहाँ पे भी बीस आया। और हमने बताया था कि जब d का मान जीरो आएगा उस समय जो x का वैल्यू निकलेगा वो समान निकलेगा, बीस निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया कि अतः, है ना, नीचे आप लिख सकते हैं, है ना, लिखेंगे अतः आयत की लंबाई, है ना, आयत की लंबाई, आयत की लंबाई, आयत की लंबाई कितना हो जाएगा मेरे प्यारे बच्चों, तो बीस हो जाएगा, और चौड़ाई भी जो हो जाएगा वो भी बीस हो जाएगा, यानी कि ये आयत नहीं है बच्चों, ये आपका वर्ग है, ठीक है। तो ये था बच्चों, आप लोग इसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है, इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बना लीजिएगा और बार बार इस चीज़ को रिवीजन कीजिएगा। मुझे आशा है कि आपको ये एक्सरसाइज बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। पीछे वाले एक्सरसाइज अगर आप नहीं देखे हैं तो उसे जाकर ज़रूर देख लें मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। और आप अगर पूरे मैथ को ख़त्म करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल पे जाएंगे और प्लेलिस्ट में जाके चेक करेंगे तो पूरा मैथ बच्चों Class 10th का पूरा मैथ को खत्म किया गया, साइंस को खत्म किया, वहां से आप लोग पूरा अच्छे तरीके से अपने बोर्ड एग्जाम के लिए तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। बाकी कोई भी दिक्कत होती है हमारे इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप का लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.